लोग पाइल्स, फिस्टुला और फिशर इन तीनों बीमारियों में अंतर समझते नहीं है। बस एनल पार्ट में कोई दिक्कत हुई कि बस समझ लिया कि उन्हें पाइल्स की ही दिक्कत हो गई है, या फिर यूं ही आम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं कि डॉक्टर मुझे पाइल्स है। पाइल्स laser ये चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पर क्लिक करें तथा लाइक और शेयर करें। पाइल्स से हमेशा के लिए छुटकारा पाए। नमस्कार, मैं डॉक्टर दीपक चौधरी। आज के इस वीडियो में आपको पाइल्स, फिस्टुला और फिशर इन तीनों बीमारियों के बारे में कुछ क्विक फैक्ट्स बताने वाला हूँ। चलिए बिना समय वेस्ट किए शुरू करता हूँ आज का एपिसोड। मैं अपने चैनल पर daily live question and answer session भी डिलीवर करता हूँ। आप सभी अपने क्वेरीज मुझे व्हाट्सएप या ईमेल से पूछ सकते हैं, मैं अवश्य ही आपकी मदद करूँगा। सभी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। और हाँ, पाइल्स, फिस्टुला और फिशर के डिटेल्स वीडियो भी आप सभी मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। तो देर किस बात की, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस करना नहीं भूलें। पाइल्स रोग क्या है? पाइल्स एक ऐसी बीमारी है जो एनस कैनल में अंत में सूजी हुई सेंसिटिव नर्व्स के कारण होती है और इसे बवासीर भी कहा जाता है। पाइल्स के बारे में कुछ फैक्ट्स। आमतौर पर 50 या उससे अधिक उम्र के लोगों में पाया जाता है। गर्भवती महिलाओं में भी ज़्यादा होता है। बवासीर इंटरनल एंड एक्सटर्नल दोनों प्रकार की हो सकती है। ब्लीडिंग हो सकती है। कभी-कभी ब्लड गाढ़ा हो सकता है, जिसके कारण एक्सटर्नल यानी बाहरी बवासीर हो सकता है। पुरानी कब्ज और डिफिकल्ट बावेल मूवमेंट के कारण होता है। फिशर्स, लेकिन फिशर्स एनल कैनल की लाइनिंग पर एक क्रैक जैसे स्ट्रक्चर की तरह होते हैं, जो हार्ड या लार्ज स्टूल के पास होने से फिशर बन सकती है। आइए जानते हैं फिशर के बारे में कुछ फैक्ट्स। यह आमतौर पर तब होता है जब कोई व्यक्ति शौच करने के लिए बहुत अधिक दबाव डालता है। एक फिशर से इन्फेक्टेड होने पर किसी व्यक्ति से रक्त या मवाद निकल सकता है। जी हाँ, ये पॉसिबिलिटी हमेशा रहती है। फिशर कब्ज, पुराने दस्त और भारी एक्सरसाइज यानी व्यायाम के कारण भी हो सकता है। वक्त रहते हैं सही इलाज नहीं मिलने के कारण यह एक्यूट और इनक्यूरेबल हो सकता है। फाइबर युक्त आहार और समय पर सही ट्रीटमेंट से फिशर को आसानी से ठीक किया जा सकता है। क्रोनिक फिशर को रेगुलेट करना मुश्किल होता है और यह दोबारा और बार-बार मरीज को परेशान कर सकता है। फिशर इन दोनों से बिल्कुल अलग और बहुत कष्टदायक होता है। फिस्टुला एनस और स्किन के बीच में एक इन्फेक्टेड कनेक्शन है। वे इन्फेक्टेड ग्लैंड को फोड़े से जोड़ने वाला मार्ग है।
एनल ग्लैंड्स गुदा के बीच में प्रभावित हो सकती है, जिससे सूजन हो जाती है या आंत और आसपास के अंगों के अंदर अल्सर या घाव हो जाते हैं और इन्फेक्टेड एरिया से मवाद निकल जाता है। फिस्टुला के बारे में कुछ facts. Anal fistula radiation, cancer, trauma, Crohn disease, warts आदि के कारण हो सकता है। लंबे समय तक बैठे रहने और मोटापे के कारण भी फिस्टुला बन सकता है। वे शरीर के दो भागों के बीच एक एबनॉर्मल कनेक्शन है और इन्फेक्टेड एरिया से मवाद निकलने के साथ सूजे हुए पेनफुल ओपनिंग के रूप में होते हैं। मवाद जमा होना भी फिस्टुला का कारण बन सकता है। तो अब आप जब तीनों के बारे में माइन्यूटली जान गए हैं तो व्यूअर्स, तो सही इलाज के लिए बिल्कुल भी देर नहीं कीजिए। देखिए, घरेलू नुस्खे कुछ हद तक ही फायदा करते हैं। परमानेंट लॉन्ग ट्रीटमेंट के लिए अपने नज़दीकी डॉक्टर से अवश्य सलाह करें। इनके बेस्ट लेज़र ट्रीटमेंट के लिए संपर्क करें मुझसे। मेरी क्लिनिक का एड्रेस भी नीचे दिया हुआ है। नमस्कार।